एक वार एक डॉक्टर ने कहा कि हलका भोजन किया करो और दवा करो परेज करो ठीक हो जाओ अब रास्ते में चला सोचने लगा हलका भोजन किया हलका अब उसने अकल लगाई कि मिट्टी से हलका पानी है मिट्टी नीचे बेढ़ जाती पानी उपर उठ जाता है मिट्टी के उपर रहता पानी पानी हलका है फिर सोचने लगा एक पानी के उपर घी तेल डाल दो तो पानी के उपर तहरता है घी तेल तो पानी से हलका घी तेल और फिर घी तेल में जो सिकह पूरी पराठा वो उससे भी हलका अब बोलो ऐसा हलका भोजन करे गुरू जी ने जो कहा वही करना चाहिए क्योंकि सद्गुरु वैद दिये वचन विश्वासा साइयम यहां नविश्वासा आसा कभी आपने सोचा कि हमारे जीवन की कालिमा क्या है अज़ा आप ऐसे सोचें आपने एक शब्द सुना होगा काला धन बहुत चर्चा का विश्वारा काला धन और काला धन का हम को तो यह कही अर्थ लगता है चीज दूसरे की कब जा अपना किसी दूसरे की चीज अधिकार अपना और हमें लगता है कि हमारे जीवन की सबसे बड़ी कालिमा यही है शरीर किसका भगवान का संसार किसका भगवान का अरे और तो और सुआस भी हमारी नहीं है भी भगवान की लेकि कब जा हमारा जब तक हमारी सुआस चल रही है हमें लगें भले ही कि हमारी स्वांस पर हमारी नहीं है अगर स्वांस हमारी होती तो जब मन होता तब लेते नहीं मन होता नहीं लेते और इतवार को तो लेते ही नहीं कि आज छुट्टी का दिन है आज तो न ले और कोई कहता तो हम यही कहते हैं हमारी सांस ले न ले तुम कौन हो तो स्वास भी हमारी नहीं सब कुछ भगवान का है और हम मंदिर में कहते भी है तन मन धन सब तेरा स्वामी सब कुछ है तेरा तेरा तेरे अलपन क्या लागे मेरा ओम जै जगदीश हरे सब भगवान का है यह तो हम कहते हैं तो है ही भगवान का लेकर सचाई से बोलना हमने मान किसका लखा है भगवान का तो हम ऐसे कहते हैं जैसे कोई संत अपने घर में पधार हैं तो हम संत के चरणों में प्रणाम करके कहते हैं महराज आपका ही है यह घर आपका यह परिवार आपका महात्मा भी जानते हैं कि हमारा नहीं है कह रहा है और कहने वाला भी जानता है कि इनका नहीं है लेकिन कह रहा है और अगर कोई कहे कि महाराज सवाब कही है महात्मा कहे हमारा है हाँ तो निकलो बाहर अगर एकाद घटना ऐसी घट जाए तो लोग कहना बंद कर दें हम भगवान से भी वैसे ही कहे जाने कि सवाब का है समझदार आदमी है मंदिर में कहेगा तनमन धन सब्थेरा और भगवान को प्रणाम करके बाहर आएगा महत्मा से कहेगा मेरा मन नहीं लगता भगवान हस्ते का तेरा तेरा अब कहे रहे हुआए अरह उस सब्थभा रहे यहे एक महत्मा सुन रहे थे वो हस रहे थे उसको बड़ा बुरा लगा कि हम प्रार्थना कर रहें महात्मा हस रहें प्रार्थना पूरी होने दो तब बात करता हूं प्रार्थना पूरी होते ही गया महराज हम प्रार्थना कर रहे थे आप हस रहे थे महात्मा बूले हम तो यू कर रहे तो कर रहे तु इसलिए तो हम हस रहते हैं वानी से कहते हो तनमन धनसब तेरा पर मन से पूछो मन भीतर ही भीतर कहता तनमन धनसब मेरा प्रभु सब कुछ है मेरा आज के आदमी की नियत तो इतनी खराब है कि प्रभु पड़ोसी का भी मेरा इसका बस चले तो भगवान से भी कह दे मेरा मुझे को दे दो क्या लागे तेरा यह हमारा सुभाव है देखो एक संत ने लिखा बड़ा सुन्दर माना और निकृष्ट कहे मेरा सिद्धानती है मेरा है सु मेरा और तेरा है सु तेरा है माना और निकृष्ट कहे मेरा सिद्धानती है मेरा है सु मेरा और तेरा है सु मेरा है मेरा तो मेरा तेरा भी मेरा और मद्यम मनुस की बिनीत यह प्रब्रती देखी और कहते है मेरा है सु मेरा और तेरा है सु तेरा है पर उत्तम मनुस के विचार अच्छ देखे मेरा तेरा है सु तेरा और मेरा है सु तेरा है और तीनों के बीच में बोल उठा ग्यानी नर ये जूटा जमेला है न मेरा है न तेरा है तो है किसका ये भगवान का न मेरा न तेरा